हेलो बच्चों आज हम स्स्ट का चैप्टर 10 सिगनल इंस्ट्रिमेंट्स पढ़ेंगे सिगनल क्या होते हैं पीटा सिगनल मींस होता है संकेत यानि कोई भी हम इशारे ठीक हम किसी को कोई इशारों के दुआरे कोई बात समझाते हैं उनको सिगनल कहते हैं अब वह जिन इन्स्रिमेंट्स जैसे हम कोई ऐसे मीनियोज बता आरे तो तीवी में दिखा रहे हैं या उन्ायो में सुना एं या न्यूस प्रसे दिखा आ और एंस्ट्रिमक् सेमाफोर ऐसा पहला सिग्नल इंस्ट्रुमेंट था जो 200 साल पहले क्या हुआ था इन्वेंट हुआ था ठीक है फर्स्ट सिग्नल इंस्ट्रुमेंट कौन सा था हमारा सेमाफोर और फ्रेंच में रिएति डा सिग्नल विद एल्फबेट उसिंग डिफरेंट पोजिशन ओफ हुउमन आप्स तो उसने क्या किया था एल्फबेट्स की साहता से डिफरेंट जैसे में दे रखा है ना यूमन आप यहां ए लिखा है यहां बी लिखा है तो ऐसे लिखकर उसने क क्या था signal के लिए instrument जो था उसको इन्वेंट किया था लेटर ओन दिस धा instrument with two mechanical arms was placed उसके बाद में क्या हुआ एक instrument मना जदो कैसे थी mechanical arm यानि की machine से ऐसे arm की shape बना दिया गया था वोस प्लेज़ और टॉप और सेंट signals its speed was 90 times faster than horse riders और इसकी speed कितनी तेज थी कि जैसे घोड़े दोड़ते ना उनसे 90 टाइम्स जादा था ठीक है आने सोचो कितनी फास्ट चलता होगा यह फिर उसके बाद बिग्निंग ओफ रेल्वे सिग्नल्स की शुरुवात कैसे हुई थी वसप रेल्वे सिग्नल्स रो अर् कृटिटव आउट एउट अफ फ्रों सैम आफ़ोर के द्वारे हमने क्या किया था रेल्वे सिग्नल्स जो थे वह क्रियेट किये थे this equipment यूजिस डिफरेंट कलर of traffic lights और यह equipment किसमें यूज होता है different color के traffic lights में भी यूज होता है which are used till date even as traffic signals on road जो आज तक भी हम use करते हैं traffic signal की तरह कहां पर road पर आपी देखते हुआ जो अभी में बता रही थी जो red light होती है green light होती है yellow light होती है वो वो कितने सालों पहले सुच हो अब आएगी telegraph की बात about 150 years ago even before the use of electricity the first electronic telegraph machine was invented के जो डेड़ सो साल पहले जब तब बिजली भी नहीं आई थी तब electronic telegraph machine क्या होई थी invent की गई थी या निसकी खोज होई थी messages could be sent through wires on telegraph pole तारों के द्वार मैसेज भी जे जाते थे telegraph pole से यह देखो जो telegraph का pole बना हुआ है आपके में diagram है that carry electric signal within moment और यह कुछी time में electric signals को इदर से उदर पहुचाते थे उसके बाद Morse code की बात है Morse code is the system of dots and dashes का जिस्टम तो उसको Morse code कहते थे prepared by Samuel Morse hands named after him यह Samuel Morse नाम के आदमी ने बनाया था है इसलिए इसको हम Morse code के नाम से जानते हैं उसका नाम उसी के नाम पे रख दिया अब बात होती है telephone की in 1876 Alexander Graham Bell invented telephone तो telephone के अविशकार किस ने किया था invention किस ने की थी Graham Bell ने वियर human voice travel on electric wire जहां पर इनसान की आवाज कैसे जाती थी एक से दूसरे तक तारों के द्वारा पहले कैसे होते थे mobile नहीं होते थे ना पहले phone होते थे ऐसे इस design के जब number मिलाते थे इसको ऐसे एक एक करके गुमाते थे ठीक हैं और फिर इस वायर से ऐसे लंबे लंबे तार जगह जगह लगे रहते थे उस वायर से ही आवाज एक जगह से दूसरी जगह जाती थी जो पहली बार बात किते हैं को invention किस ने किये ग्राहम बैल लेकिन पहली बार जो था न उसने अपने assistant को बुलाया था वास्टन कम है उसको बुलाया थॉमस अलवा एडिशन modified this instrument and it became famous ठीक है जो थॉमस अलवा एडिशन था उसने क्या किया था इसमें modification किया है इसमें changes की है and it became famous edition was started by saying hello और ये बात famous हुई थी कि सबसे पहले जो hello बोला था न वो Edison ने बोला था कि इन्वेंशन तो किये ग्रामवेल ने लेकिन सबसे पहले बोला किस ने था उस पे तो वो famous हो गया था कि भी Edison ने बोला है ठीक है the tradition on telephone hello word बोला था hello सबसे पहले क्यों बोला था क्योंकि उसकी friend थी या wife थी जिसका नाम hello था उसने उसको call करके बोला था तो question आपका अगर आएगा invention किसने की telephone की तो हम बताएंगे Graham Bell ने और अगर question आएगा कि सबसे पहले उस पे conversation की या फिर hello किसने बोला थो Thomas Alva Edison दोनों question telephone की है लेकिन दोनों answer अलग अलग है now a days even people living interior of villages in India can talk their relatives and friends by telephone booths using public phone कि अब कितनी भी दूर आज के टाइम पे भी लोग कहां रहते हैं भी कितनी इतने अंदर गाउं में जाकर भी रहते हैं India में वो भी अपने रिश्टादारों से बात कर सकते हैं फ्रेंड से बात कर सकते हैं तो अब तो देखों मुबाइल आ ग progress has taken place in this field rapid मतलब तेजी से क्या हो रही है progress हो रही है इस चीज में even in the village people have mobile phone in their hands आपने भी देख रहा होगा गाउं में भी अब लोगों के पास क्या होते है mobile phones होते हैं अब fax की बात करते हैं भी fax क्या चीज थी telephone has led to many other inventions telephone की वज़े से क्या हुआ और भी दूसरी invention यानि खोज हुई थी for example fax और photocopy machine ठीक है एक fax machine होती है और एक photocopy machine होती है वो भी telephone की वज़े से हुई थी we can fax any document message और a picture on paper within minutes to distant place हम क्या करते हैं फेक्स करते हैं machine में और कोई दूर बैठा होते है न उसके पास कुछी seconds में या minutes में हमारे document पहुँच जाते हैं वो message भी हो सकता है picture भी हो सकते है paper भी हो सकते है as it is वहाँ पहुच जाते है with the help of electric signal और वो किसकी वज़े से होते है electric signal की help से the receiver at the fax machine immediately gets a print out or photocopy of the paper faxed उसी टाइम इंसान क्या होता है जो दूसरी साइट बैठा होता है वो उसको print को निकाल लेता है जैसे मालो मैंने आपको कोई photo बेजी काम की ठीक है जैसे आज कल PDF बेजते हैं आप क्या करोगे अब तो print निकलवाने जाओगे print की machine पे जाओगे और वहां से easily उसका print out निकलवा लोगे इसी तरह fax पे होता है कि मैं अपने fax पे डालती हूँ और आप अपने fax machine से निकाल लेते हूँ दा fax machine is attached to the telephone using the same telephone number as fax number पहले के टाइम में क्या होता है तो जो टेलीफोन का नंबर होता था था सेम नंबर fax का होता था अब आगी बात पही कैम्रे की अब तो मोबाइल आगे मोबाइल पीजी बेजते हैं जब मोबाइल नहीं था तो fax machine का यूज करते थे कैम्रे में क्य ले हो गया था किस ने किया था by a french louis dager ने louis dager ने कैम्रे का विश्कार किया था इन्वेंशन की थी camera की 150 year ago it can into use only after 50 year of its invention और वो camera सिस अपनी invention के 50 सालों तक ही यूज किया गया था then an american george eastman invented a camera in which a film role was used for the first time उसके बाद वो भी ज्यादा successful नहीं था ठीक है जो french louis dager ने पहला camera बनाया उसके बाद अमेरिका का जो george eastman था ना उसने भी camera को इंवेंट किया जिसमें उसने क्या करा था film role डाली थी पहले रील डलती थी विटास के अंदर वो डाली थी eastman color film व ओकिन आधार कारड उसके फोटो यूज होता है ना अधार कारड में पासपोर्ट में आईडेंटिटी कार्ड में बस के पास में अंद्राइविंग लाइसेंस में यह सारे युज होते हैं वी क्लिक फोटोस ऑन बढ़र बढ़र दे भी आप लोग क्या करते हो फोटोस किच लेते हो यह सब होता है can you imagine a book without pictures or photographs और आप देखो यहाँ पर फोटो छपे हुए है आपको भी सोच सकते हो ऐसी बुक हो जिसमें कि कोई फोटो ही नहीं हो these days the cameras are so small that they can be fitted on the top of cricket stamps किली होती है किली बोलने है जिसको वो लगी होती है उसमें चोटे से में उपर भी कैमरा लगा होता है even इतना चोटा कैमरा होता है आपकी शर्ट के बटन में भी लग जाएगा the cameras no longer require film rolls और आजकल जो camera होता है नमें रोल की ज़रुद भी नहीं होती है जिसे पहले reel डलती थी बड़ी बड़ी अब देख हमारे mobile में phone है उसमें कोई reel थोड़ी डली है because computers fitted in them क्योंकि computer की वज़र से इनकी need होती नहीं होती है रॉंग क्यों है क्योंकि हमने इसमें पढ़ा था semaphore was the first signal instrument जब semaphore first था तो telegraph रॉंग हो गया real signals were developed from semaphore true है बई real signals जो develop होए थे semaphore से होए थे यह भी first page पे लिखा है about 150 years ago the electric telegraph machine was invented before the use of electricity यह भी true अभी हमने पढ़ा था नहीं electricity से पहले ही telegraph हमारे जो आ गए थे the inventor Graham well started the tradition of hello on the telephone क्या hello पहली बार Graham well ने बोला था नहीं hello किस ने बोला था Edison ने पूरा नाम भी बोल सकते हम Thomas Elva Edison ने first time hello बोला था तेखो conversation की थी या फिर जो invention की थी वो तो की थी Graham well ने लेकिन जो hello बोला था ना hello बोला था Thomas Elva Edison ने next यहाँ पर telephone है इसका diagram बनाना है mobile है mobile बनाना है who invented the following अब देखो telephone की invention किस ने की Graham well ने camera की invention किस ने की थी लुई डागर ने ठीक है और camera का जो वो दूसरा नाम है ने विटा George Eastman उसने इंप्रूवमेंट की थी लेकिन invention किस ने की थी French का रहने वाला था Louie Dougherd आगे चलते सिनेमा की बातती है सिनेमा मतलब जो हम फिल्म बगेरा देखते हैं इसको सिनेमा कहते हैं photos taken in series when seen together with a fast speed become a film बहुत सारी photos को अगर हम एक साथ लगादर उनको इसको फास्ट चलाएं तो ऐसा लगेगा फिल्म है तो वो क्या बन जाती film old movies had neither sound nor were colored पहले पुराने टाइम की movies कैसी होती थी ना तो उसमें आवाज होती थी और ना ही उसमें color होती थी 22-18-95 लुमिर ब्रदर्स screened the first short film in Paris capital of France परिस क्या है फ्रांस की capital है वहाँ पर सबसे पहले लुमिर ब्रदर्स ने क्या किया था first short film बनाई थी अगर पूछेंगे first film किसने बनाई थी वोल्ड में लुमिर ब्रदर्स ने within three years short film were made in Mumbai and Kolkata in India इंडिया के अंदर Mumbai और Kolkata में three year के अंदर एक short film बनती है सो चो कितना time लगते है तीन साल में छोटी सी film बनती है बस धुंदी राज गोविंत फालके और दादासाइब फालके दादासाइब फालके का नाम जातर ने सुना होगा was the first film first Indian made the first silent movie पहले ऐसे इंडियन थे जिनोंने क्या बनाई थी silent movie बनाई थी जिसका नाम था silent movie कौन सी थी राजा हरिश्चंद किस ने बनाई थी दादासाइब फालके ने बनाई थी आगे चलते हैं about 86 years ago in 1913 में year भी आतकर लेंगे 1913 में 1913 में क्या हुआ तब देखते हैं अर्देश्री इरानी made first Indian talkies or speaking film आलम आरा ठीके इसका year नहीं दे रखा राजा रिश्चंद का 1913 में अर्देश इरानी ने एक बोलने वाली film बनाई जिसका नाम था आलमारा अगर first speaking movie का नाम पुछेंगे तो आलमारा first silent movie थी राजा हरिश्चंद ठीक है first movie राजा हरिश्चंद first silent movie sorry first talking movie आलमारा जो silent movie थी राजा हरिश्चंद वो बनाई दादसाब फालके ने और जो speaking movie थी आलमारा वो बनाई अर्देश्री इरानी ने 1913 में today in India the largest number of films are made on अब इंडिया में क्या है बहुत बड़ी संख्या में फिल्म में बनाई जाते हैं in less than 100 years Indian producer have made about 29,000 films के बिटा सिर्फ सो सालों के अंदर ही इंडिया ने 29,000 फिल्म में बना ली है अब बात करते हैं टेलिविजन की today it is possible to see on television screen a live telecast और a recorded program अब हम टीवी पे क्या है लाइव टेलिकास्ट भी देख सकते हैं और recorded program भी देख सकते हैं with sound sound भी आती है color भी आते हैं even from a remote place के remote मतलब होता है दूर दूर बैट कर भी easily देख सकते हैं about 70 year ago British Broadcasting Corporation यानि BBC started the first television service in the world BBC ने 70 year पहले ही क्या किया था television service world में लेकर आई थी today a football match being played in Brazil can be seen in the television in any part of the world मालो Brazil में कोई match चल रहा है हम इंडिया में बैटके भी देख सकते हैं किसी गाउं में बैटके भी देख सकते हैं इंडिया के या फिर और किसी country में भी देख सकते हैं easily in India television was started in 1959 इंडिया में television कब आया 1959 में then three programs were telecast in a week एक week के अंदर सिर्फ तीन प्रोग्राम आते थे उस time प आने in 1982 the color television came in to use 82 के अंदर आपके पास color television आगे इसके पहले black and white हुआ करते थे color भी सबके घरों में नहीं थे 82 में भी up to 88 दूरदर्शन reached up to 87 percent of population in most of Indian languages फेर क्या हुआ 18-8 में दूरदर्शन आ गया जो 87 population के पास पहुच गया था ठीक है और यहां पर क्या है in 1906 first radio broadcast was held in America on the occasion of Christmas Christmas के occasion पे 1906 में पहला radio broadcast किया गया वो भी कहां पर America के अंदर तुड़े प्राइवेट टेलिविजन कंपनीज हैस देर ओन 24 आर चैनल अब देको 24 घंटे चैनल चलते हैं आप कभी भी टीवी ओन करो ओन हो जाते हैं लेकिन पहले क्या होता था अब शुरू शुरू में तो तीन ही अनाटक आते थे फिर एक टाइम लिमिट थी और बारा आप नियुक सेवेटल चैनल कोई नाटक आतार तो क्षी अनध्यो की टूडे commitment में में हमें स्वाहता संच सौंग सुनते सभी which can receive the voice signal without the help of wire इसमें क्या है बीना तार के भी आवाजे सुनाई दे सकती है in 1927 radio broadcast was started by private company in India 1927 में 1927 में एक radio broadcast सबसे पहले start किया गया था वो इंडिया के प्राइवेट कंपनी ने किया था soon British government started the transmitters which called all India radio फिर British government थी ना जिन्होंने हमारे उपर रूल किया था तो उन्होंने transmitter का start किया जिसको all India radio नाम से जानना गया after independence जब हम independent हो गए AIR वस गीवन दे नियू नेम आकाश्वानी AIR को AIR means all India radio को आकाश्वानी का नाम दिया गया do you know that all Indian languages programs were telecast by AIR कि जितने भी Indian languages program में वो AIR यानी और इंडिया रेडियो के द्वारा टेली कास्ट होते हैं अब बात आते हैं इंटरनेट की इंटरनेट तो सब भी जानते हैं today computer are cheapest faster and most important machine used for communication सबसे सस्ता तेज चलने वाला और important machine कॉनसी आज के ताइम पर कॉम्यूनिकेशन यानी बातचीत करने के लिए internet है computer network called internet computer का जो network है उसे हम क्या कहते हैं internet कहते है was invented 30 years ago in USA और यह कब रूंडा गया जादा पुराना नहीं थर्टी एर पहले ही देखा गया था यूएसे में इसको इन्वेंट किया गया था computer converted the information into small part while sending on internet internet पर जब कुछ भी बेशते है small part में इसको क्या कर देता है computer convert कर देता है these small part are sent to another computer where that collect these part of information एक computer से यह कहां चली जाती है information दूसरे computer में चली जाती है today we can send written messages, photographs, voice message और even electronic mail और email email की full form होती है electronic mail तो हम क्या करते हैं बहुत easily बेशते हैं जैसे आप भी काम करके मुझी क्या करते हो photo कीच के बेश देते हो, message type करके भी बेश देते हो और voice message से भी अपने reply करते हो या कुछ पूछ लेते हो तो यह कितना फास्ट होगे computer की वज़े से if you have a cyber cafe और internet booth near your house then go there and see how the people send or receive this message इसी तो पहले की बहात है अब तो आप घरों में सब कुछ देख सकते हो वैसे पहले जब घर में mobile नहीं होते थे तो इनोंने कहा था कि internet booth पे जा कर देख लो ठीक है लेकिन अब तो आप mobile में message भी करते हो खुद भी करते हो voice call भी करते हो और video call भी करते हो fill in the blanks अब exercise वक देखते हैं Morse code signals are used to send message by telephone कौन से use किया रहते signals Morse code telephone पे conversation के लिए invention invented the first camera in which film role was used देखों वैसे camera जो पहला invent किया था लुई डगर ने किया था लेकिन which film role was used film role used करने वाला किया था George Eastman ने ठीक है George Eastman Dash Brothers made first film first film किसने बनाई थी first film बनाई थी देखो Lumiere brother ने उसके बाद है Dash was the first Indian who made the first silent movie अब पहली silent movie किसने बनाई थी Dada sahab Falkene Dash is the largest filmmaker in India तो कौन है India sorry in the world world में सबसे जादा फिल्में कहा बनती इंडिया में मैंने बताया था न सिफ 100 years में 29,000 फिल्में बना ली इंडिया ने Dash was first person say hello Hello सबसे पहले किसने बोला था Edison Hello bola Edison Edison ने इंवेंट किया Graham Bell इसली आद हो गया सपी को आगे चलते है कोशन क्या है What is television तेलीविजन क्या होता है Television is a machine येक machine होती है We can see live or recorded films with sound in anywhere in the world But we can easily see film देख सकते हैं चाहे लाइव हो चाहे रिकॉर्डड़ हो ठीक है और उसमें sound भी आती है और उसकी picture बनाने है Draw picture तो यहां पे पिक्चर भी बना देंगे Then matching का है Telephone Telephone का relation किससे है Alexander Graham Bell से Morse code का Samuel से Rail signal का Samophore से Mahatma Gandhi का Postal Stem से और उडिसा का Pisan Postal Service अभी हम अगले chapter में भी पढ़ेंगे Pisan Postal Service का कि जो Pisan Postal Service कोशन मैधावी में भी आता है कहां की इंडिया में Pisan Postal Service सबसे बैस्ट मान जाती है उडिसा का बताते है उडिसा में Pisan Postal Service ठीक है यह learn कर ले ना बस आपका chapter फिनिश हो जाता है Thank you Thank you